एजेंडा अब स्पष्ट हो गया। भारतीय जनता पार्टी जाति जनगणना कराने से पीछे भाग रही है। MODI जी क्यों इलेक्शन में बोले थे कि मैं पिछड़ी जाति का हूँ, पिछड़ी जाति का हूँ? ये सर्वे आंकड़े इकट्ठा करना बेहद ज़रूरी होता है। भेदभाव होता है, आर्थिक आधार पर होता है कि सामाजिक आधार पर होता है? सामाजिक भेदभाव कैसे होता है? मंदिर नहीं जाने देंगे, पानी नहीं पीने देंगे, मोच रखेंगे तो मार देंगे, ये तमाम होता है, आर्थिक आधार पर होता है। डॉक्टर रितु सिंह धरना में बैठी हुई, लड़ाई किस लिए लड़ी जा रही है? कि भारतीय समाज अपने स्वभावतः, स्वभाव रूप में जातिवादी। आप गरीब से अमीर बन सकते हैं, अमीर से गरीब बन सकते हैं, लेकिन जाति एक जिस समाज में आप पैदा हो गए, मरने के बाद आदमी पीछा नहीं छोड़ती। जो समाज के शीर्ष पे बैठे हुए हैं वो जातिवाद वो खत्म करेंगे ना। ब्राह्मण ब्राह्मण में शादी हो रही है, ब्राह्मण ब्राह्मण को प्रमोट कर रहा है, ठाकुर ठाकुर को प्रमोट कर रहा है, तो उसको ना खत्म करना। जो समाज के शीर्ष पे बैठे हुए हैं, क्यों नहीं आप चलते फिरते किसी को आप मठाधीश बना देते हो? संस्कृत पढ़े वाले तो दलित भी मिलेंगे। क्यों नहीं मंदिर का पुजारी बना देते हो? क्यों एक खास समुदाय के लोग ही मंदिर के ट्रस्ट में होते हैं?
नमस्कार, मैं नूरजहाँ और मेरे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद है रतन लाल जी, जो प्रोफेसर हैं और हम जो जो पाँच राज्यों के चुनावों का ऐलान हो गया है उसी को लेकर हम बातचीत करेंगे। तो क्या कहेंगे सर इस पे?
तो चुनाव तो होना ही था और मोटा मोटी जो है भारत की राजनीति अभी दो खंडों में बटी है, ठीक है, वो INDIA है या एनडीए है, और दोनों अपने अपने विचारधारा पर लड़ेगी।
हम्म, हम्म,
और जिस तरह से राजस्थान सरकार ने भी कहा है कि हम जाति जनगणना बिहार के आधार पर कराएँगे, तो कई मुद्दे हैं जो बहुत महत्वपूर्ण हैं, जैसे जाति जनगणना का सवाल है, आरक्षण का सवाल है, वो तमाम सोशल जस्टिस बहुत फोकस में आ रहा है।
हम्म, हम्म,
अभी राहुल गांधी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में पूछा ही था, यहाँ जितने पत्रकार बैठे हैं S C S T O B C कितने हैं, तो
हम्म। तो उन्होंने मतलब पत्रकारों में भी तो ऐसे जाति का वो करा दिया ना,
तो पत्रकारों की भी तो जाति होती है ना, पत्रकार बिना जाति का थोड़ी।
तो ये तो ये कराना सही है?
एकदम सही है, सब जगह पता होना चाहिए कि कहाँ कहाँ किस जाति का कहाँ पे कब्जा है, कहाँ पे मोनोपोली है, किसके पास कितना ज़मीन है, किसके पास कितना संसाधन है, किसके पास कितनी नौकरियाँ हैं। जब हर चीज़ सरकार कोई पॉलिसी बनाती है तो उसके पीछे आंकड़ा होती है। अब 10 परसेंट रिजर्वेशन जो आया था वो किस आंकड़े पे आया था? कोई कमीशन बैठा था, कोई डेटा आया, कोई आंकड़ा आया? नहीं आया। लेकिन आप ज़बरदस्ती उसको 48 घंटे में आपने दे दिया। बिहार का तो आंकड़ा आ गया है, 36 प्रतिशत अति पिछड़ा है।
लेकिन लेकिन जिस तरीके से मतलब जातिगत जनगणना करा रहे हैं तो लग नहीं रहा है मतलब लोगों को बांट रहे हैं जातियों में, धर्म के नाम पे बांट रहे हैं।
जातियों में तो ऑलरेडी बटा हुआ है।
लेकिन वही और बांट रहे हैं ना, मतलब दिखा रहे हैं कि हाँ है।
नहीं कैसे अगर आ, महिलाओं की अगर जनगणना की जाए तो महिला को बांट रहे हैं पुरुष से, इसलिए ना जनगणना होता है, सेंसस होता है, या आंकड़े इकट्ठा किए जाते हैं कि भारत में महिलाओं की क्या स्थिति है, कि
लेकिन मतलब जाति के नाम पे भी करना है, आर्थिक आधार पे करें ना।
या आर्थिक आधार पर हुआ उसका कोई आंकड़ा डेटा था
लेकिन अगर आर्थिक आधार पे
नहीं? आप भेदभाव होता है, आर्थिक आधार पर होता है कि सामाजिक आधार पर होता है?
सामाजिक भेदभाव कैसे होता है? मंदिर नहीं जाने देंगे, पानी नहीं पीने देंगे, मोच रखेंगे तो मार देंगे, ये तमाम होता है, आर्थिक आधार पर होता है। डॉक्टर रितु सिंह धरना में बैठी हुई हैं, हम लोग लगातार लड़ रहे हैं तो हमारी आर्थिक स्थिति तो ठीक है, तो लड़ाई किस लिए लड़ी जा रही है? कि भारतीय समाज अपने स्वभावतः, स्वभाव रूप में जातिवादी है। जितने बड़े बड़े जगह हैं सब आंकड़े निकालें कितने वाइस चांसलर ओबीसी समुदाय के हैं। अगर आंकड़े नहीं आएँगे तो जाति खत्म हो जाएगा।
तो वही कह रहे हैं ना, पहले पहले आर्थिक तौर पे करें तभी तो होगा।
आर्थिक, अरे आर्थिक तौर पे भेदभाव आर्थिक तौर पे होता है। एक ब्राह्मण जो गरीब भी है तो वो ब्राह्मण है, ठीक है जी। तो आर्थिक तौर पे क्या करना चाहिए? आर्थिक तौर पर तो आपने ला दिया, दस परसेंट दे दिया ना, वो गरीब सवर्णों को आरक्षण मिला है ना, गरीब सवर्णों को मिला है।
तो जाति बतानी ही क्यों है? अगर नहीं पता होगी तो होगा ही नहीं कुछ।
अभी आपकी ट्रेनिंग अभी जो है ना, थोड़ी और ट्रेनिंग की ज़रूरत है। नहीं पता लगेगी अगर मैं नहीं बोलूँ, मैं बोलूँ कि मेरी, मैं अपनी जाति के बारे में नहीं बताऊँ तो हमारे प्रिंसिपल वाइस चांसलर को नहीं पता लगेगा, आपकी जाति नहीं पता लगेगी, आपके नाम से आपका धर्म नहीं पता लगेगा, सब पता लगेगा ना। तो एक बार पता लगेगा तो जाति आधार पर भेदभाव होगा, और होता है जाति आधार पर हर जगह भेदभाव होता है, आप बोले चाहे नहीं बोले, लेकिन होता है। जाति पत ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है भाई, जन्मना है, जाति जन्मना है, वर्ग कर्मणा है। आप गरीब से अमीर बन सकते हैं, अमीर से गरीब बन सकते हैं, लेकिन जाति एक, जिस समाज में आप पैदा हो गए, मरने के बाद आदमी पीछा नहीं छोड़ती है। नहीं, दलितों पे एट्रोसिटीज क्यों होती है ये बताइए?
आप
इतने नहीं नहीं आप बताइए ना क्यों होती है एट्रोसिटीज?
हम्म।
इसलिए होता नहीं कि वो जाति है, उसी तरह का एट्रोसिटीज सवर्णों पे क्यों नहीं होता है? दलितों पे एट्रोसिटीज होती है, कोई पूछने वाला है? डॉक्टर अंबेडकर ने कहा ना कि पुलिस मजिस्ट्रेट जितने होते हैं सब भ्रष्टाचारी और पक्षपातपूर्ण दोनों होते हैं। जब भी उनको अपने बुद्धि विवेक का इस्तेमाल करना होता है तो हर समय अपने जाति के पक्ष में करता है।
लेकिन जिस
टाइटल लगा हुआ है, आपका नाम क्या है?
नूर जहां नाम है मेरा।
तो नूरजहां बोलने से नहीं पता लगता है कि आप कौन हैं, तो आपके साथ भेदभाव नहीं हो सकता है।
हाँ। तो सर जानना ही क्यों है, भेदभाव करना ही क्यों है?
नहीं, आपके अब कह रहा हूँ ना, थोड़ा सा और तैयारी कीजिए, अभी पढ़ाई कीजिए। जानना क्यों, जानना जरूरी है क्योंकि है, एग्जिस्ट करता है।
तो जब तक हम नहीं हटाएँगे तब तक कैसे होगा?
कौन हटाएगा? गरीबी रिक्शा चलाने वाला आदमी हटाएगा कि ADANI हटाएगा? ग, तो गरीबी कौन हटाएगा?
तो गरीबों पे ध्यान दें।
जो समाज के शीर्ष पे बैठे हुए हैं वो जातिवाद वो खत्म करेंगे ना। ब्राह्मण ब्राह्मण में शादी हो रही है, ब्राह्मण ब्राह्मण को प्रमोट कर रहा है, ठाकुर ठाकुर को प्रमोट कर रहा है, तो उसको ना खत्म करना है कि किसको खत्म करना है? तो ख, जिनको खत्म करना है वही इसको बढ़ा रहे हैं। जज का ब्याह जाति में हो रहा है, जज का अपॉइंटमेंट जो है जज जाति में हो रहा है, तो खत्म कर। डॉक्टर अंबेडकर ने कहा था कि जातियां राष्ट्र विरोधी होती हैं, इसको जल्दी से जल्दी इसको खत्म करना चाहिए। विभिन्न जातियों में विभाजित जो जनता है वो कभी राष्ट्र नहीं बन सकती है। तो ये जातियों को खत्म करने की जिम्मेदारी किसकी थी?
जो समाज के शीर्ष पे बैठे हुए हैं, क्यों नहीं आप चलते फिरते किसी को आप मठाधीश बना देते हो? संस्कृत पढ़े वाले तो दलित भी मिलेंगे।
हम्म।
क्यों नहीं मंदिर का पुजारी बना देते हो? क्यों एक खास समुदाय के लोग ही मंदिर के ट्रस्ट में होते हैं?
लेकिन जिस तरीके से कहा जा रहा है मतलब राहुल गांधी करा रहे हैं तो तो पंद्रह प्रतिशत जो है उनका वोट तो गया ना फिर।
कहाँ तो जाने दीजिए, उससे क्या फ़र्क पड़ता है? जिसको जहाँ जाना होगा जाएगा, लेकिन समाज की, भारत की वस्तु दुनिया भर में सेंसस होता है भाई।
हम्म।
पेड़ की गिनती क्यों करा रहे हो? बाघ की गिनती क्यों करा रहे हो? इसके पीछे कुछ लॉजिक होगा ना। उसी तरह भारत हजारों जातियों का देश है, कौन सा जाति प्रगति के किस लेवल पर है, किसके लिए क्या रेमेडीज होने चाहिए, क्या नहीं होने चाहिए। हाँ?
ठीक है। तो जिस तरीके से मतलब जो ये पांच राज्यों के बीच चुनाव है तो आपको क्या लग रहा है मतलब कौन सी सरकार आएगी?
नहीं, कौन सी आएगी तो जनता तय करेगी, नहीं मैं थोड़ी तय करूंगा। लेकिन एजेंडा अब स्पष्ट हो गया। भारतीय जनता पार्टी जाति जनगणना कराने से पीछे भाग रही है और बाकी ऑपोजिशन कराए कराओ।
हम्म।
तो MODI जी क्यों इलेक्शन में बोले थे कि मैं पिछड़ी जाति का हूँ, पिछड़ी जाति का हूँ?
सर पिछड़ी, लेकिन वो भी तो है ना, लेकिन सबको यही दिक्कत हो रही है, अगर गरीब का बेटा नेता बन गया तो उसमें क्या दिक्कत है?
नहीं तो गरीब का कौन बेटा ने एक इलेक्शन में कितना खर्चा होता है पता है आपको? करोड़ों करोड़ खर्च होते हैं। आप क्यों नहीं लीडर बन रही हैं? मुसलमान का वोट तो सबको चाहिए होता था, कितने मुसलमान को टिकट दे रहे हैं? कितना रिप्रेजेंटेशन सरकारी नौकरियों में दिख रहा है, कितना सेना में दिख रहा है, कितना जुडिशरी में दिख रहा है, तो सामने दिख रहा है ना भाई। तो इसीलिए ये सर्वे आंकड़े इकट्ठा करना बेहद जरूरी होता है। Thank you.
ये ये थे हमारे साथ रतन लाल जी जो कह रहे हैं कि मतलब जातिगत जनगणना जनगणना जो हो रही है वो भी मतलब बेहतर है, ठीक है, तो होनी चाहिए। और और जिस तरीके से मतलब राहुल गांधी का भी साथ दे रहे हैं और कह रहे हैं, लेकिन जो तय करना है वो तो जनता को ही करना है। तो इस पूरी बातचीत पर अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर दीजिएगा और देखते रहिए JANHIT AWAZ.